Hello, welcome to our channel. आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पे जिसका नाम है HERON ACADEMY। यहाँ पर वीडियो को पेशेंस के साथ देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट हम चैप्टर बताएंगे आपका क्लास 10 सर्कल। देखो बच्चों, जो हमारा सर्कल में जो लाइन होते हैं, यानी लाइन जो सर्कल के रिस्पेक्ट में होते हैं वो किस तरह के हो सकते हैं। या तो लाइन सर्कल पे दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर सकते हैं, या तो लाइन सर्कल को इस किसी एक पॉइंट पर टच कर सकते हैं, या तो लाइन सर्कल को टच नहीं करेंगे। यहाँ पर जब लाइन सर्कल को दो पॉइंट पे टच करते हैं, जैसे दो पॉइंट पे टच करते हैं, तो इस लाइन को हम लोग सेकेंड कहते हैं। क्या है इसका definition? A line which intersects a circle in two distant point. यहाँ पर देख सकते हैं एक पॉइंट क्यू और एक पॉइंट पी पर टच कर रहा है यहाँ, ठीक है, काट रहा है। A line which intersect a circle in two distant point is called a secant. तो ये लाइन को सेकेंड कहते हैं क्योंकि टू डिस्टेंट पॉइंट पर ये इंटरसेक्ट कर रहा है। दूसरा आप हम आते हैं टेंजेंट। टेंजेंट पे क्या होता है कि सर्कल के किसी एक पॉइंट पर ये लाइन आपका टच करता है, कोई भी निश्चित वन पॉइंट पर, ठीक है, एग्जैक्टली वन पॉइंट पर। अब ये जो लाइन है इसको बोलता है टेंजेंट। यहाँ पर अगर डिफिनेशन पढ़ेंगे तो क्या बोल रहा है, a line that intersects the circle in exactly one point is called a tangent. एक केवल एक पॉइंट पर टच करता है, सर्कल के किसी एक पॉइंट पर टच करता है, उसको हम लोग टेंजेंट कहते हैं, ठीक है। To a tangent to a circle. यहाँ पर इस जिस पॉइंट पर ये जो आपका ये जो लाइन सेगमेंट टच कर रहा है, ये पॉइंट आपको कहलाता है point of contact. The point at which the tangent, ये आपका टेंजेंट हो गया। टेंजेंट एक्चुअली इसको हिंदी में स्पर्श रेखा है, यानी छूती हुई, यानी लाइन क्या होगा, सर्कल के किसी एक पॉइंट पर छू कर पास होगा, ठीक है। The point at which which the tangents meet the circle is called its point of contact. यहाँ पर मिल रहा है तो ये पॉइंट आपका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट कहलाया। यहाँ पर आपको बता दें S P T is the tangent to the circle at the point P. अब ये लाइन टेंजेंट है किस पॉइंट पर, तो पॉइंट पी पर। क्लियर है। यहाँ पर आपको बता दें at the point of contact, ये आपका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है, ये जहां पर ये लाइन आपका टच कर रहा है, सर्कल के जिस पॉइंट पर टच कर रहा है उसको बोलता है पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। और ये पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट और ये आपका रेडियाई, तो याद रखिएगा पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट और रेडियाई, यहाँ पर कह रहा है the point of contact angle between the radius and the tangents. Radius और टेंजेंट्स के बीच में जो एंगल बनता है वो हमेशा 90 डिग्री बनता है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, रेडियस और टेंजेंट के बीच में जो एंगल बनता है वो हमेशा 90 डिग्री फॉर्म होता है। स्टूडेंट, चैप्टर शुरू करने से पहले हम इस थ्योरम पर चर्चा करेंगे। हमारा थ्योरम क्या कह रहा है, a tangent to a circle is perpendicular to the radius through the point of contact. ये आपका टेंजेंट है ये वाले, और ये आपका जिस पॉइंट पर यहाँ पर ये टेंजेंट लाइन आपका इंटरसेक्ट कर रहे हैं उसको बोलता है पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। आपको ये प्रूफ करना है, ये आपका रेडियस है, ये जो रेडियस है और ये टेंजेंट के बीच जो एंगल सबटेंड हो रहा है वो 90 डिग्री प्रूफ 90 डिग्री हो रहा है, ये चीज़ आपको यहाँ पर प्रूफ करना है। यानी कुल मिलाकर आपको प्रूफ करना है कि OP is perpendicular on this tangent X Y. यहाँ पर गिवन क्या क्या है, एक सर्कल है with centre O and radius R and X Y is the tangent at P. ठीक है, ये चीज़ क्लियर है। यहाँ पर हमने एक कंस्ट्रक्शन किया है, टेक एनी पॉइंट, कोई पॉइंट हमने इस टेंजेंट एक्स वाई पर कोई पॉइंट आर लिया, take any point R on tangent X Y and join O R which meet circle at S. यहाँ पर सर्कल के इस पॉइंट पर ये एस पॉइंट हमने कंसिडर किया है। अब आपको बता दें इसको प्रूफ करने का क्या हमारे पास टारगेट है, कैसे प्रूव होगा OP is perpendicular on X Y. सबसे पहले आपको किसी तरह से ये जो ओपी है, ये जो ओपी डिस्टेंस है, इसको आपको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आपको प्रूफ करना होगा। उसके लिए एक चीज़ आपको यहाँ पर आपको बता दें, मान लो आपके पास यहाँ पर ये कोई पॉइंट है और क्लियर तरीके से आप देख सकते हैं, यहाँ पर मान लो कोई पोल खंबा है, पोल खंबा है, ठीक है, क्लियर। उसके बाद इस पोल खंबा को, इस ये जो पोल खंबा है, अब बच्चे को क्या बोला गया है कि इस पोल खंबा को छूकर ये जो दीवार है, वाल है, उसको टच करना है। तो बच्चे, कुछ बच्चे आ रहे हैं इस पोल खंबा को टच करके इस तरीके से दीवार पे टच कर रहे हैं आके, मतलब पोल खंबा को छूकर फिर दीवार को टच करना है। तो कुछ बच्चे इस तरीके से, कुछ बच्चे इस तरीके से, कुछ बच्चे इस तरीके से, इस तरीके से जा रहे हैं। लेकिन एक बच्चा जो काफ़ी बहुत अच्छा आ, उसका दिमाग वर्क किया, उसने क्या किया, ये डायरेक्ट सीधा गया, ठीक है, यानी सीधा जाकर दीवार को टच किया। तो ये जो ये जो ये जो ये जो डिस्टेंस है ये एक्चुअली परपेंडिकुलर, यानी परपेंडिकुलर वे में गिर रहा है यहाँ पर। तो एक्चुअली जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होते हैं वो आपका शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होते हैं। तो अगर आपने किसी तरह से इस ओपी को शॉर्टेस्ट डिस्टेंस यानी शॉर्टर आपका प्रूफ कर दिया कि शॉर्टर डिस्टेंस है, अगर आपने ये प्रूफ कर दिया तो ये प्रूव हो जाएगा कि OP is perpendicular on X Y. यहाँ पर देख सकते हैं ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है जो कि परपेंडिकुलर गिर रहा है, यानी अगर आपने अगर आपने अगर परपेंडिकुलर प्रूफ करना है तो आपको शॉर्टेस्ट शॉर्टेस्ट डिस्टेंस प्रूफ करना पड़ेगा, ठीक है, ये चीज़ क्लियर है। यहाँ पर हमने एक चीज़ ऑब्जर्वेशन किया कि ओपी और ओ एस इक्वल रेडियाई है, तो यहाँ पर इक्वल रेडियाई और ओ आर बराबर क्या बोल सकते हैं हम, O S plus S R. तो जाहिर सा बात है जब ओ आर बराबर हो रहा है इन दोनों को जोड़ने पर, तो ये अकेला ओ आर तो बड़ा होगा इन इसके कंपैरिजन में, यानी ओ आर बड़ा है ओ एस से, ओ आर किससे बड़ा है, ओ एस से। अब ओ एस और ओ पी इक्वल रेडियाई है, तो ओ एस जब ओ एस के जैसे O R is greater than O S, अब ओ एस की जगह हम ओ पी लिख सकते हैं यहाँ पर, तो ओ आर यहाँ पर हमने यानी जाहिर सा बात है O R greater than O S बोलो या O S less than O R बोलो, यानी ओ एस छोटा है ओ आर से। अब यहाँ पर हमने ओ एस को ओ एस के जगह में ओ पी लिख दिया है, तो ओ एस के जगह में यहाँ पर ओ पी आ गया, तो यहाँ प्रूफ हो गया कि ओ पी क्या है आपका, छोटा है ओ आर के कंपैरिजन में। तो ध्यान रखिएगा बच्चों, यहाँ पर आप कोई भी पॉइंट ले लो, कोई भी पॉइंट ले लो, मान लो आपने कोई पॉइंट टी ले लिया है, वो हमेशा आपका इस ओ पी से छोटा ही होगा। माफ़ कीजिएगा, यहाँ पर थोड़ा सा हमसे बोलने में मिस्टेक होगा कि आप जो भी यहाँ पर, यहाँ पर जो कोई भी पॉइंट आप ले लो, मान लो टी ले लो, कुछ भी पॉइंट ले लो, वो हमेशा ओ पी जो है, ओ पी जो है इस लाइन सेगमेंट से हमेशा छोटा ही होगा। यानी कुछ भी ले लो, जैसे ओ टी ले लिया, ओ एल ले लिया, कुछ भी ले लो। अब इसका रीज़न क्या है कि हमेशा आ, मतलब ये ओ पी हमेशा छोटा रहेगा, ये जो लाइन सेगमेंट ओ एल ले लो या कोई भी पॉइंट ले लो इस टेंजेंट पर। रीज़न क्या है, क्योंकि आपको पता है कि अगर ये सर्कल है और सर्कल में अगर ये आपका रेडिया है और कोई भी पॉइंट अगर आउटसाइड ले रहे हैं सर्कल के, तो हमेशा ये जो रेडियस है, हमें रेडियस का जो लेंथ है हमेशा लेस होता है, ये जो लाइन सेगमेंट बन रहा है सेंटर और बाहर में जो पॉइंट है उसको मिलाकर हमेशा लेस होता है। इसलिए आप कोई भी पॉइंट यहाँ पर लो, हमेशा ओपी जो होगा वो हमेशा शॉर्टेड ही रहेगा। तो यहाँ पर हम लिखे हैं thus OP is the OP shortest than A B, O P shorter than any other segment joining O to any point of A B, hence O P is perpendicular on X Y. तो ये चीज़ प्रूव हो गया। क्या कह रहा है कि any other segment joining O to any point, कोई भी पॉइंट आप ले लो तो हमेशा क्या होगा, ये जो ओ पी होगा वो छोटा ही होगा। क्लियर है? तो ये चीज़ क्लियर तरीके से प्रूव हो गया। स्टूडेंट ये जो थ्योरम है आपका क्या कह रहा है, ये आपका जस्ट इसी का कन्वर्स है। Line drawn through the end point of radius and perpendicular to it, it is tangent to the circle. तो ये सर्कल है, ये आपका टेंजेंट है। तो यहाँ पर ऑलरेडी कह रहा है कि ओपी जो है वो परपेंडिकुलर है ए बी पर। आपको ये एक्चुअली प्रूफ करना है कि ये जो ए बी है वो टेंजेंट है। ए बी क्या है आपका, टेंजेंट प्रूफ करना है, ए बी से tangent to the circle at the point R. तो यहाँ पर जाहिर सा बात है ओपी जब परपेंडिकुलर है ए बी पर, यानी कहीं ना कहीं ये परपेंडिकुलर है तो ओपी आपका शॉर्टेस्ट होगा। इस कम OP is less than O Q, क्योंकि क्यू आपका आउटसाइड में है, क्यू कोई पॉइंट है सर्कल के आउटसाइड, जाहिर सा बात है आउटसाइड में जो पॉइंट है और सेंटर से मिलाने पर ये जो लाइन सेगमेंट बन रहा है वो बड़ा होगा इस सेंटर से और इस सरकमफ्रेंस में जो ज्वाइन करने वाले लाइन है, लाइन बन रहे हैं लाइन सेगमेंट आई बस में। तो OP is less than O Q and O Q is greater than O P, दोनों एक ही बात है। तो जाहिर सा बात है क्यू आपका क्या कर रहा है, कहीं ना कहीं जब ये आपका ओ पी छोटा है ओ क्यू की कम ओ क्यू से, तो जाहिर सा बात है क्यू लाइज करता है outside the circle. Thus every point on A B, every point A B other than P, P के अलावा कोई भी पॉइंट अगर ए बी है, ए बी पर है, lies outside the circle, हमेशा जो सर्कल के सर्कल के आउटसाइड में ही लाई करेगा। This shows that A B meets the circle only at point P. तो ये सो ये दिखाता है कि ये जो सर्कल है, ये जो, ये जो आपका ए बी है वो हमेशा ए बी जो मिल मीट कर रहा है, किसमें मीट करता है, circle at the point P, P point पर मीट करता है खाली। तो hence A B is tangent to the circle at P. तो ये चीज़ क्लियर तरीके से प्रूव हो गया। ये आपका थर्ड थ्योरम क्या कहता है, the length of two tangents drawn from an external point to a circle are equal. यहाँ पर कोई एक्सटर्नल पॉइंट ए है और यहाँ से आपका ये एक टेंजेंट हो गया, ये एक टेंजेंट हो गया, एक टेंजेंट ए पी और एक टेंजेंट ए क्यू। तो यहाँ पर, यहाँ पर एक्चुअली आपको गिवन है कि ए पी और A Q are two tangents from point A to circle C. यहाँ पर एक्चुअली प्रूफ करना है कि ये ए पी और ए क्यू बराबर है। तो आपको कुछ नहीं करना, ये वाले ट्रायंगल और ये वाले ट्रायंगल को कनग्रेंट करना। आपको पता है यहाँ सेंटर से इस ये टेंजेंट पर जो गिरेगा, ये जो रेडियस और टेंजेंट के बीच जो एंगल सबटेंड होगा वो 90 डिग्री बनेगा और यहाँ पर भी एंगल जो बनेगा 90 डिग्री बनेगा। तो ये तो राइट हो गया और ये आपका हाइपोटेन्यूज हो गया और ये पी ओ और ओ क्यू बराबर हो जाएगा। तो राइट हाइपोटेन्यूज साइड क्राइटेरिया के मुताबिक ये दोनों ट्रायंगल आप कनग्रेंट कर लोगे आराम से। जब ट्रायंगल कनग्रेंट कर लोगे तो बाई C P C T C के मुताबिक ये ए पी और ए क्यू बराबर हो जाएगा। Simply right hypotenuse side, side मतलब कौन सा, ओ पी और ओ क्यू, इक्वल रेडियाई, आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। ए ओ ए ओ क्या है, कॉमन साइड, तो ट्रायंगल को बस कनग्रेंट करना है आराम से। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, जब भी यहाँ पर इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा। थ्योरम क्या कहता है याद रखिएगा, जब बाहर से एक्स्टर-, एक्सटर्नल कोई पॉइंट है, बाहर से दो टेंजेंट बन रहे हैं तो वो हमेशा आपस में इक्वल होंगे, ठीक है। ये बोल रहा है थ्योरम, दोनों टेंजेंट का लेंथ क्या हो गया, इक्वल होगा, ठीक है। ये हमारा थ्योरम चार है, क्या कह रहा है, if two tangents are drawn to a circle from an external point then they subtend equal angle at the centre, they are equally inclined to the segment joining the centre to that point. यहाँ पर ऑलरेडी गिवन है कि सर्कल है जिसमें A point outside the circle है और A P A Q are tangents drawn to the circle from point A. To prove angle A O P, A O P मतलब ये वाले एंगल और ए ओ क्यू मतलब ये वाले एंगल, आपको बराबर है प्रूफ करना। ओ ए पी, ओ ए पी यानी ये वाले एंगल और ओ ए क्यू यानी ये वाले एंगल। अब ये तभी हो पाएगा, मुमकिन हैगा ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल और ये एंगल तभी मुमकिन हो सकता है इक्वल, जब आप ये वाले ट्रायंगल और ये वाले ट्रायंगल को कनग्रेंट कर दो। तो यहाँ पर क्लियर तरीके से कनग्रेंट प्रूफ कर दिया है A P equal to A Q कैसे हुआ, tangents from an external point are equal, O P equal to O Q, radii of circle equal radii, O A O A common, तो ट्रायंगल आपका कनग्रेंट हो गया बाय साइड साइड। तो जब भी ट्रायंगल कनग्रेंट हो जाते हैं तो by C P C T C की मदद से आप कह सकते हैं कि उनके जो करस्पॉन्डिंग साइड्स और एंगल होंगे वो भी आपस में इक्वल होंगे। तो ये प्रूव हो गया, इक्वल हो गया, तो ये थ्योरम कंप्लीट होता है।